हलो एबरिवान मैं पूजा और आज हम करने वाले हैं इस शेफलेरा के प्लांट की रूट बाउंडिंग की कटिंग और इसको करेंगे हम रीपॉट दोस्तों मैंने पहले वी एक वीडियो शेयर किया था जिसमें हमने बात की थी कि शेफलेरा के प्लांट का बॉंजाई किस त आइम आ गया है और इसकी ग्रोथ भी इसने शुरू कर दी है यह देखिए इसकी नई नई ग्रोथ आ गई है इसमें अब हम करेंगे इसकी रूट बाउंडिंग को रिमो और करेंगे इसको रिपॉट तो चले फिर शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं इसकी साइड्स को जिससे यह चारो तरफ से यह पूरी उपर तक आ रखी है यह हम काटेंगे जो इसके नीचे की में रूट है उसको नहीं हम बिल्कुल भी डिस्टर्ब करेंगे यह देखिए इसकी कितनी जादा हो रखी है मैंने इसको पहले ही पानी दे दिया तो मिट्टी नरम हो गई है पानी में रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए जिससे मिट्टी लूज हो जाए इसमें मैंने पहले ही पानी अच्छे से दे दिया था ताकि इसके मिट्टी जो है तोड़ी सॉफ्ट हो जाए और यह देखिए इसकी रूट्स कितनी जादा इसमें फैली हुई है इसकी जो में और सबसे मोटी जो नीचे की रूट्स है मैं उनको बिल्कुल भी डैमेज नहीं करूंगी क्योंकि वहीं से ये अपना जो अब दुबरा रिपॉर्ट करने के बाद जो सारा नया नियुट्रिशन ये लेगा मिट्टी से ग्रोथ के लिए ये वहीं से लेगा ये देखिए मैं आपको बाश करके देखो इसकी जो मोटी नीचे की में रूट्स हैं इनको बिल्कुल भी टच नहीं किया है इनको बहुत आराम से धीरे से इनके बीच में से मिट्टी निकाल ली है और अब जो एक्स्ट्र छुटी छुटी जो और रूट्स हैं उनको भी कर लोगी जो पानी की में साफ करने की वज़े से अच्छे से साफ हो निकल आई है यह देखिए इसमें आप इसमें जब भी आप ऐसे रीपॉट करें और या रूट बांडिंग रिमूव करें हमेशा जो छोटी रूट्स हैं स्मॉल रूट्स हैं उनको रूमूव करें और चाटें उसके एक्सट्रा ग्रोध को काटें तो यह में लिया है एक हिसा गार्डन सॉइल एक हिस्सा इसमें लिया है सैंड का और एक हिसाव क्म्पोस्ट का यतीनों हमिलिकर Ecuador अब देएंट स्वाइल को चाहिए जो की ये पर्फेक्ट टै फ्लेरा के लिए देखे इसकी सारी extra roots मैंने cut कर ली है इसका जो ये उपर का हिस्सा है ये मैं मिट्टी से बाहर रखने वाली है और ये सारा बाकी का हिस्सा मिट्टी में दबाने वाली हूँ ये देखे इसी मैंने इसी pot का use किया है क्योंकि इस plant के size के हिसाब से ये pot अच्छा है इसको मैं इस से थोड़ा चोटा और दे सकती हूँ pot लेकिन मुझे ये perfect लगता है इस plant के लिए अगर आप इसको कहीं indoor या थोटे space के लिए और चोटा रूप वो देना चाहते हैं pot तो इस stage पे इसको चोटा pot दे सकते हैं इसको थोड़ा और बहुत जादा time लग जाएगा growth show करने में लेकिन problem कोई भी नहीं होगी ये देखिए इसका final look और शेफ लेडर दोस्तों बहुत ही hardy plant है अगर आप इसको थोड़ा सा भी अच्छे से handle कर लेते हैं तो कोई problem नहीं होगी इसके bonsai में इसका अब हमें जो ध्यान रखना है वो अब एक महिने तक हम इसमें कोई fertilizer नहीं डालेंगे किसी भी प्रकार की कोई compost नहीं डालेंगे एक महिने में ये अपनी पूरी growth नीचे से शुरू कर देगा और एक से दो महिने बाद हम इसमें liquid fertilizer use कर सकते हैं अब हमें इसमें किवल moisture को बनाए रखना है तब तक ये अपनी पूरी growth शो नहीं कर देता है इसको सूखने नहीं देना है completely तो ये था दोस्तों चुटा सा वीडियो कैसे report करें अपने bonzai को तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आपको पसंद आया है तो like कर दीजिए बाइबाइ